हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, इंटरनेट और फिल्मों के इस दौर में जो हमारी भाषा है हिंदी, उसको तो हम भूलते ही जा रहे हैं। शुद्ध हिंदी के जो शब्द हैं उनमें से बहुत सारे शब्दों के अर्थ अभी लोगों को पता भी नहीं होते और उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं ये तो और भी मुश्किल है समझना। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसी क्लास करेंगे जिसमें शुद्ध हिंदी के शब्दों को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, इंग्लिश में क्या कहते हैं, यही हम सीखने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आज हमारी vocabulary की क्लास है, शब्दकोश, नए नए वर्ड सीखना, और आज हम करेंगे शुद्ध हिंदी के शब्दों की अंग्रेजी। तो दोस्तों, एक एक करके सीखते हैं। मैंने कुछ एक वर्ड्स दिए हैं आज और अगले वीडियोस में मैं और भी ऐसे वर्ड्स आपको बताऊंगा, ऐसे शब्द बताऊंगा जो शुद्ध हिंदी के हैं और उनको अंग्रेजी में क्या कहते हैं। तो दोस्तों, पहला जो वर्ड है, पहला जो शब्द है वो है अक्षुण्ण। तो दोस्तों, आप जानते हैं इसको हिंदी में क्या, इसकी क्या मीनिंग है, अक्षुण्ण? तो मैं आपको बताता हूँ, अक्षुण्ण की मीनिंग होती है दोस्तों, जैसे कई बार क्या होता है कि हमारे हाथ से छूट के कोई चीज़ नीचे गिर जाती है, जैसे मोबाइल फ़ोन या कुछ भी ऐसी चीज़, तो आपने उसको उठाया और आपने देखा कि मोबाइल फ़ोन में ज़रा भी नुकसान नहीं हुआ, कोई खरोंच तक नहीं आई। तो आप क्या बता रहे हैं किसी को, अरे यार फ़ोन तो बिल्कुल जैसे का तैसा ही है या ज्यों का त्यों ही है, ठीक है बिल्कुल। तो इस तरीके से अगर कोई चीज़ बिल्कुल ठीक रह जाए, उसमें कोई भी नुकसान ना हो, तो उसको ही अक्षुण्ण कहा जाता है। और ये सामान के लिए ही नहीं, बहुत सारी चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है, गर्व के लिए, अहंकार के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए। तो अक्षुण्ण को तो आप सब मीनिंग समझ गए दोस्तों। अक्षुण्ण को इंग्लिश में कहते हैं इंटैक्ट। जैसे आप बोल सकते हैं my mobile phone remained intact, मेरा मोबाइल फ़ोन अक्षुण्ण रह गया, यानी कि ज्यों का त्यों रह गया, उसमें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा। या हिज प्राइड वॉज इंटैक्ट, उसका जो गर्व था वो बिल्कुल अक्षुण्ण रह गया, उस पर कोई चोट नहीं पहुंची। तो इस तरीके से सेंटेंस में यूज़ करते हैं इसको। दूसरा वर्ड है दोस्तों निष्णात। तो निष्णात क्या होता है दोस्तों? निष्णात होता है जब कोई आदमी आ, किसी चीज़ में आ, किसी इंसान को अगर महारत हासिल हो, कुशलता, बहुत ज़्यादा कुशलता हासिल हो। जैसे अर्जुन को अर्जुन को बाण चलाने में, तीर चलाने में महारत हासिल थी। अर्जुन तीरंदाजी में, आर्चरी में निष्णात थे। तो निष्णात का मीनिंग है मास्टर ऑफ। जैसे अगर आपको बोलना हो वो गणित में निष्णात है, यानी मैथमेटिक्स में बहुत अच्छा है, तो आप कह सकते हैं he is a master of mathematics. या एक्सपर्ट भी है वर्ड दोस्तों, एक्सपर्ट भी यूज़ कर सकते हैं आप। जैसे हम बोल सकते हैं वो गणित का, उसको गणित, वो गणित में निष्णात है, तो आप इसको कह सकते हैं इंग्लिश में he is an expert in mathematics. किसी को कोई बांसुरी बजाने में निष्णात है तो आप कह सकते हैं he is an expert of the flute, या he is a master of the flute. तो निष्णात का मीनिंग होता है दोस्तों जिसको बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में कुशलता हासिल हो, हो चुकी हो या महारत हासिल हो चुकी हो। उसके बाद दोस्तों परित्राण। ये तो दोस्तों श्लोक भी सुना होगा आपने महाभारत में, परित्राणाय साधु नाम। तो परित्राण का मीनिंग क्या होता है दोस्तों? परित्राण का मीनिंग होता है दोस्तों सुरक्षा।
जो सुरक्षा हम देते हैं किसी को या सुरक्षा जब हम करते हैं किसी को, यानी कि प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन जो दिया गया, या सेफ गार्ड। सेफ गार्ड किसी चीज़, किसी चीज़ की सुरक्षा को सुनिश्चित करना। तो जैसे हम कहते हैं we have to ensure the safeguard of these people, हमें इन लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित करनी है। तो सुरक्षा इसका मीनिंग है दोस्तों परित्राण का। तो प्रोटेक्शन भी बोल सकते हैं आप और आप इसको सेफ गार्ड भी कह सकते हैं। उसके बाद दोस्तों निकृष्ट। तो निकृष्ट का अर्थ होता है दोस्तों हिंदी में नीच या बहुत ही घटिया दर्जे का। इंसानों के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, व्यवहार के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चीज़ों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसे हम कहते हैं किसी आदमी के लिए कि वो बड़ा ही नीच आदमी है, तो इसको शुद्ध हिंदी में ऐसे कहा जा सकता है कि वो बहुत ही, वो अत्यंत निकृष्ट व्यक्ति है। तो निकृष्ट का मतलब हुआ नीच या खराब क्वालिटी का, घटिया क्वालिटी का, उसको इंग्लिश में कहेंगे मीन। जैसे आप बोल सकते हैं ही इज़ वेरी मीन, यानी वो अत्यंत निकृष्ट व्यक्ति है। या लो भी बोल सकते हैं, जैसे लो क्वालिटी, तो आ, मतलब कि निकृष्ट क्वालिटी की चीज़ जिसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। या इन्फीरियर भी बोल सकते हैं, इन्फीरियर की भी मीनिंग होती है जो लो क्वालिटी की चीज़ है कोई। तो दोस्तों निकृष्ट का मतलब है लो क्वालिटी का या नीच, और उसके लिए मीन, लो और इन्फीरियर ये वर्ड्स है। उसके बाद है दोस्तों विलक्षण। अब विलक्षण का मीनिंग है अद्भुत, विलक्षण प्रतिभा, यानी अगर किसी के पास बहुत कमाल का टैलेंट है, जैसे टेनिस में रॉजर फेडरर के पास विलक्षण प्रतिभा थी या है टेनिस खेलने की, सचिन तेंदुलकर के अंदर या विराट कोहली के अंदर विलक्षण प्रतिभा है क्रिकेट खेलने की। तो विलक्षण यानी कि जो एकदम ही अलग है, सबसे ज़्यादा है, तो दोस्तों उसको इंग्लिश में बोलते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी। दोस्तों इसको अपने देश में पढ़ते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का मीनिंग होता है विलक्षण, लेकिन मैं आपको शुद्ध उच्चारण बता दूं, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन। ये जो वर्ड है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, इसको अलग अलग तोड़ के एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं बोला जाता। इसका जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो एक ही वर्ड बना के इसको बोला जाता है, और वो है एक्स्ट्राऑर्डिनरी। एक्स्ट्राऑर्डिनरी, इसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं बोलना चाहिए, एक्स्ट्राऑर्डिनरी। तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी का मीनिंग है विलक्षण। यूनिक भी बोल सकते हैं दोस्तों, यूनिक का भी मीनिंग होता है जो सबसे अलग हो, तो यूनिक वैसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी का मीनिंग है विलक्षण। उसके बाद है दोस्तों शिला। अब शिला क्या है? जैसे रामायण में एक दोहा है कि शिला, स्फटिक शिला पे बैठे दो भाई, यानी भगवान राम और भगवान लक्ष्मण जब किसी स्फटिक की शिला पर बैठे हुए थे, तो ऐसा रामायण में वर्णन है। तो शिला का मतलब होता है चट्टान। चट्टान जो पत्थर का टुकड़ा होता है बड़ा सा, बड़ी सी चट्टान हो सकती है कोई, तो चट्टान को ही शिला कहते हैं शुद्ध हिंदी में, और इंग्लिश में इसको कहेंगे rock. He was sitting in a rock. तो रॉक का मतलब है शिला या चट्टान। उसके बाद दोस्तों आते हैं दूसरे वर्ड्स पे। यहाँ एक वर्ड है अपरिमित।
अपरिमित का मतलब होता है दोस्तों जिसकी कोई सीमा नहीं होती, अंतहीन। जैसे आ, कहा जा सकता है कि मेरे मन में उसके लिए अपरिमित प्रेम है, यानी मेरे मन में उसके लिए बेइंतहा प्यार है। उर्दू में ऐसे कह सकते हैं बेइंतहा, यानी जिसकी कोई सीमा नहीं हो। तो अपरिमित का अर्थ होता है जिसकी कोई सीमा नहीं हो, और इंग्लिश में बोलेंगे इन्फिनिट। इन्फिनिट का मीनिंग है जिसकी कोई सीमा नहीं है, या लिमिटलेस, जिसकी कोई लिमिट नहीं हो। तो लेस का मतलब होता है नहीं, कम। लिमिटलेस जिसकी कोई सीमा नहीं हो, या इन्फिनिट यानी जो अंतहीन है, सीमाहीन है। तो अपरिमित का मीनिंग होता है अंतहीन, सीमाहीन। उसके बाद दोस्तों शाश्वत। अब शाश्वत का अर्थ क्या होता है दोस्तों? शाश्वत की मीनिंग होती है जिसका आदि और अंत कोई नहीं जानता, यानी जिस चीज़ की शुरुआत और जिस चीज़ का अंत कोई नहीं जानता उसी को शाश्वत कहते हैं। तो इंग्लिश में इसको क्या कहेंगे? इंग्लिश में आप इसको बोल सकते हैं इटर्नल। इटर्नल का मतलब होता है या परपेचुअल, यानी हमेशा से होते आते रहने वाला। तो इटर्नल का मीनिंग है शाश्वत। जैसे आप किसी को कह सकते हैं कि मेरा प्रेम तुम्हारे लिए शाश्वत है, यानी मेरे मन में तुम्हारे लिए इतना प्रेम है जो कभी ख़त्म नहीं होगा, जिसका, जिसकी शुरुआत और जिसका अंत कोई नहीं जानता। तो आप इंग्लिश में बोल सकते हैं my love for you is eternal. Eternal love यानी शाश्वत प्रेम। तो इटर्नल का मीनिंग है दोस्तों शाश्वत, यानी जिसकी आदि, जिसका आदि और अंत कोई नहीं जानता। उसके बाद दोस्तों अपरिमेय। अपरिमेय का मीनिंग है दोस्तों कि इतना ज़्यादा जिसकी गहराई कोई नहीं जान सकता, जिसको नापा नहीं जा सकता, जिसको किसी सीमा में बांधा नहीं जा सकता। अपरिमेय, इमेजरेबल। मेजर का मीनिंग होता है दोस्तों नापना, और जिसको नहीं नाप सक, जिसको नाप सकते हैं उसको बोलेंगे मेजरेबल, और जिसको नहीं नाप सकते उसको बोलेंगे इमेजरेबल। तो इमेजरेबल, जैसे आप बोल सकते हैं किसी को कि मेरा प्यार तुम्हारे लिए अपरिमेय है, my love for you is immeasurable, my love for you is immeasurable. तो इमेजरेबल का मीनिंग है दोस्तों अपरिमेय, या अपरिमेय का मीनिंग है इमेजरेबल, जिसको नापा नहीं जा सकता। उसके बाद दोस्तों दुष्कर। दुष्कर का मीनिंग क्या है? तो दुष्कर का मीनिंग है कठिन। उर्दू में बोले, बोलेंगे तो मुश्किल। जैसे हम कहते हैं ये, ये कार्य बड़ा ही कठिन है, तो हम बोलेंगे this work is very difficult. तो दुष्कर यानी मुश्किल, कठिन यानी डिफ़िकल्ट। तो इंग्लिश में इसको हम बोलेंगे डिफ़िकल्ट। उसके बाद दोस्तों कुटुंब। अब ये सब शब्द पहले इस्तेमाल होते थे, प्रयोग में आते थे। जैसे हम बोल सकते हैं कि वो अपने कुटुंब के साथ उस गांव में रहते थे। तो कुटुंब का अर्थ क्या हुआ दोस्तों? पूरा खानदान, पूरे, पूरा परिवार। तो इसीलिए फैमिली बोलना सही है। क्लैन भी एक वर्ड है दोस्तों। क्लैन का भी मतलब हो सकता है पूरा का पूरा जो कि कोई समूह है जिसमें सारे लोग हैं इकट्ठा एक दूसरे से जुड़े हुए। लेकिन जो एकदम परफेक्ट वर्ड है इसके लिए वो है फैमिली। तो फैमिली का मीनिंग, कुटुंब का मीनिंग है दोस्तों फैमिली। उसके बाद दोस्तों हिम, जैसे हम कहते हैं हिमपात।
या हिमस्खलन। तो हिम ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप जानते होंगे शायद, तो स्नो इसको बोलेंगे इंग्लिश में हम, स्नो। जैसे हिमपात, हम स्नोफॉल को हमको बोलना चाहिए हिमपात, तो हिम का मीनिंग है स्नो। उसके बाद दोस्तों मनोहारी, मनोहारी यानी जो मन को बहुत भाए, जो हमको अच्छा लगे देखने में। तो अच्छा कब लगे लगेगी कोई चीज़, अच्छी कब लगेगी? जब वो अत्यंत सुंदर होगी, ऐसी चीज़ होगी जो हमारे ऊपर हमको जकड़ ले अपने आकर्षण में। तो ऐसी चीज़ों को कैप्टिवेटिंग कह सकते हैं आप। कैप्टिवेट का मीनिंग होता है आकर्षित कर लेना, बहुत ज़्यादा आकर्षित कर लेना, कैप्टिवेट। तो उसी चूँकि एक एडजेक्टिव है, विशेषण है, तो ये बना कैप्टिवेटिंग, यानी जो हमको जकड़ ले बिल्कुल अपने आकर्षण में, कैप्टिवेटिंग। या चार्मिंग भी बोल सकते हैं दोस्तों। चार्मिंग का भी मीनिंग होता है जो बहुत ही आकर्षक है। तो कैप्टिवेटिंग या चार्मिंग यानी जो बहुत ही सुंदर है, आकर्षक है, यानी कि मनोहारी है। तो दोस्तों मनोहारी के लिए कैप्टिवेटिंग और चार्मिंग वर्ड है। उसके बाद है दोस्तों यथार्थ। जैसे कई बार कहते हैं हम कि ये यथार्थ है, यानी कि यही सच है। तो सच है तो यानी ट्रू, दिस इज ट्रू, यानी ये यथार्थ है, ये सच है, या रियलिटी, यही वास्तविकता है। तो जब सच आपका मीनिंग हो, यथार्थ की दोनों मीनिंग हो सकती है। तो सच मीनिंग हो आपका तो आपको यथार्थ के लिए ट्रू का इस्तेमाल करना चाहिए। और अगर आपको वास्तविकता आपके मन में है मीनिंग कि मुझे यथार्थ का मीनिंग वास्तविकता यूज़ करना है, तो उसके लिए आपको रियलिटी वर्ड का इस्तेमाल करना चाहिए। तो यथार्थ को ट्रू एंड रियलिटी बोल सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की क्लास? मुझे उम्मीद है कि इन वर्ड्स की इंग्लिश जान के आपको ज़रूर मदद मिलेगी कहीं ना कहीं इंग्लिश लिखने या बोलने में। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगले वीडियो में एक बार फिर से हम एक नई चीज़ सीखेंगे जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी और बहुत ही नॉलेजेबल होगी, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी। इसके अलावा अगर कोई भी ऐसा टॉपिक है, कोई भी ऐसी बात है जिस पर आप चाहते हैं कि मैं एक आपको टॉपिक बना के, एक वीडियो बना के दे दूं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तो एक वीडियो मैं आपको उस पर भी बना करके दे दूंगा। थैंक यू वेरी मच, अब जल्दी मिलते हैं। Thank you very much, bye bye.